शामी मी A1 में मार्स सिक्रिटी पैच का अपडेट रोल आउट होना सुरू हो गया है तो अगर अभी तक आपको ये अपडेट नहीं मिला है तो आप इस वीडियो कौन तक देखते रही है और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस तरह से सब्सक्राइब कर सकते हैं और बिल आइकन को दबाना ना भूले ताकि सारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए और इस बात को बताते हुए मुझे बहुत ही खुशी हो रही है कि जब मैंने फेबलरी सिक्रीटी पैच अपडेट का वीडियो बनाया था तब मैंने कहा था कि आपको Google Service Framework को Clear Cash, Clear Data करने की ज़रूद नहीं है आप एक बीटा टिस्टर बन जाई है और आपको सबसे पहले जो है सारी अपडेट्स मिल जाएंगी और इस बार भी मैंने यहाँ पर Google Service Framework को छेर खानी नहीं की है और मुझे सबसे पहले यहाँ पर अपडेट मिल चुकी है अब यहाँ ऐसा कर सकते हो आपको Settings में जाना है फिर Google में वहाँ पर Security को खोच के निकलना है Security में जाने के बाद 3.Option में जैसे आप Help and Feedback में क्लिक करते हो और वहाँ पर फिर से 3.Option में आपको यहाँ पर View in Google Play Store का एक Option मिलता है आप जैसे यहाँ पर क्लिक करते हो आपको यहाँ पर Google Play Services का जो बीटा एप है यहाँ पर आपको इंस्टॉल करना है और अगर आपने करके रखा है तो उसे अपडेट करना है और आप डारेक्ट एक बीटा टेस्टर बनते हो और उसके बाद सबसे पहले आपको Security Patch की जो अपडेट्स है वो मिल जाएगी बिना कोई परिसानी के और यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने यहाँ इंस्टॉल करना सुरू कर दिया है लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी बात है जो शामी ने साइद गलती से यहाँ पर जो है अपडेट में रोल आउट कर दिया है जो की है यहाँ पर दिखा रहा है जो Security Patch है वो April 2018 का है हलाकि हमें अभी तक March का अपडेट नहीं मिलाता तो साहिद यह March का ही अपडेट है और Installation complete होने के बाद पता चल जाएगा तो यहाँ पर थोड़ी सी एक गलती है जो यहाँ पर April 2018 का यहाँ पर Security Patch दिखा रहा है तो यहाँ पर जो अपडेट हमें मिलती है यह 440 MB का है तो लगबग यह से बड़ा अपडेट कह सकते हैं आप क्योंकि जो February में Security Patch का अपडेट मिला था वो 89 MB का था तो लगबग बड़ा एक अपडेट है तो आप मुझे कमेंट्स में जरूर बताना और यहाँ पर जो है हमारा अपडेट यहाँ पर लगबग कंप्लीट हो चुका है और इसके बाद सीधे हम लोग जाएंगे सेटिंक्स में और यहाँ पर देख लेंगे जो जो system UI है वो पहली के तरह fast और snappy है और यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल में भी कोई changes वगएरा मुझे नहीं देखने के लिए मिली और यहाँ पर fingerprint gesture को यहाँ पर देख लेंगे कि वो काम कर रहा है कि नहीं तो यह आराम से काम कर रहा है February security patch को update करने के बाद जो problem मुझे face करनी पड़ी थी वो थी मेरा data connection खुद बाखुद off हो जाता था और जो hot spot है वो खुद बाखुद on हो जाता था तो मार्च security patch को update करने के बाद क्या यह problem solve हुई या क्या यह bug fix हुआ मैं आपको next video में update कर दूंगा यहाँ पर google cards असानी से ठीक ठाक काम कर रहा है और यहाँ पर camera application में कोई lag है की नहीं यहाँ पर देख लेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो camera application में यहाँ पर कोई lag नहीं है तो मैं एक और dedicated video बना दूंगा जिसमें मैं on to to benchmark जो score है उसे test कर लूँगा February patch में मैंने दिखाया था कि क्या score है और क्या February के बाद March में यहाँ पर जो score है यहाँ पर कुछ improvements आई है कि नहीं मैं यहाँ पर बता दूंगा और यहाँ पर fingerprint जो है असानी से टिक टक काम कर रहा है स्पीड बड़ी है कि नहीं मैं यहाँ पर नहीं बता सकता हूं कि क्योंकि मुझे यहाँ पर कुछ वरक नहीं लग रहा है पहले जो स्पीड था अभी भी वही स्पीड है तो जरू सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि MIA1 को रिलेटेट कोई भी न्यूज अपडेट की न्यूज या टिप्स और ट्रेक्स सबसे पहले आपको हमारे चैनल स्मैक टेक में मिलती है और वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर कर दीजे आज के लिए बस इतना ही अगले वीडियो का जरूर इंतिजार कीजिए